हेलो फ्रेंड्स, आज के इस video में आप सीखेंगे कि कैसे हम tally ERP 9 में कंपनी का लोगो सेट करते हैं। तो आपको अपना tally ERP 9 को ओपन कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पे कंपनी फ्यूचर का शॉर्टकट की F11 press कीजिएगा और आ जाइएगा अकाउंटिंग फ्यूचर्स के अंदर में। यहाँ पे आपको सारा ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जो कि इसका शॉर्टकट की होता है F1। ठीक है, यहाँ पे आपको आना है लास्ट ऑप्शन, जो कि अदर फ्यूचर्स आपको शो हो रहा होगा। यहाँ पे आपको इनेबल कंपनी लोगो का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यदि आपके टैली में यदि ये ऑप्शन नहीं आता है, इसका मतलब आप टैली का ओल्ड वर्जन यूज़ कर रहे हैं, आपको उसको न्यू वर्जन लेना पड़ेगा। इसके लिए आपको कोई चार्जेस भी नहीं देने हैं। उसका वीडियो मैंने ऑलरेडी बना के रखा हुआ है, आपको उस वीडियो का लिंक आई बटन में और डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से जा कर के tally ERP 9 को डाउनलोड कर सकते हैं। इंस्टॉल करने का सारा प्रोसेस मैंने वहां बताया है। उसके बाद आपको ये सारा फ्यूचर्स देखने को मिल जाते हैं, जो कि ये लेटेस्ट है आपका tally ERP 9 6.6 जो वर्जन है, हम वही वर्जन यूज़ कर रहे हैं। अब आपको यहाँ पे इनेबल कंपनी लोगो का जो ऑप्शन दिख जाता है, आपको सिंपली इसको यस करना है। यस करने के बाद यहाँ पे लोकेशन ऑफ लोगो पूछेगा। ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पर मैं क्या करता हूँ, डेस्कटॉप में आता हूँ। यहाँ पे देखिए डेस्कटॉप में मेरा ये इमेज है, इसी को हम क्या करेंगे, लोगो के तौर पे यूज़ करना चाहते हैं tally ERP 9 में। तो आपको देखिए लोगो सेट कैसे करना है, इस पर राइट क्लिक कीजिएगा और यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ में ओपन कीजिए। जैसे ही आप प्रॉपर्टी ओपन करेंगे तो आपको यहाँ पे लोकेशन देखने को मिल जाता है। सेम इसी लोकेशंस को आपको यहाँ टैली में इंसर्ट करना है, जैसे कि मैंने यहाँ पे ऑलरेडी करके रखा हुआ है। देखिए डेस्कटॉप तक आप जैसे ही इंसर्ट कर देते हैं, उसके बाद अब आपको क्या करना है, देखिए यहाँ पे डेस्कटॉप तक ही है। उसके बाद आपको स्लैश दे करके जो यहाँ पे देखिए ई फाइल का जो नेम होगा, यानी कि जो भी आप इमेज यूज़ करना चाहते हैं उसका जो नेम होगा उस नेम को आपको यहाँ पे दे देना है। उसके बाद उस इमेज का फॉर्मेट भी आपको बताना है डॉट जे पी जी। ठीक है, ये दो ही फॉर्मेट आपको टैली में एक्सेप्ट करेगा, या तो जे पी जी या बी एम पी। इस दो फॉर्मेट के अलावा और कोई भी फॉर्मेट यदि आप यूज़ करेंगे तो वो उसको यहाँ पे अप्रूव नहीं करता लोगों के लिए। आपको सिंपली यहाँ इतना सब कुछ करने के बाद अब आपको एंटर करते हुए एक्सेप्ट कर लेना है इस एंट्री को, तो आपका जो लोगो है वो यहाँ पे सेट हो जाएगा। अभी चलिए मैं आपको एक नॉर्मल एंट्री करके प्रिंट करके भी दिखा देता हूँ कि आपका लोगो कैसे शो होगा। तो इस प्रकार से हमने एक डमी एंट्री ऑलरेडी किया हुआ है। यहाँ पे आपको इसका प्रिंट करना है और यहाँ पे आपको यस करना है। जैसे ही आप यस करते हैं तो देखिए हम जूम कर देते हैं इसको, तो देखिए इस प्रकार से आपका कंपनी का लोगो लग जाएगा। हमने यहाँ पे अपना इमेज यूज़ किया है आपको समझाने के लिए कि कैसे हम यहाँ पे लोगो को ऐड करते हैं। ठीक है, इसका tally ERP 9 का जो पूरा कोर्स होता है वो भी आपको हमारे इसी चैनल पे सीखने को मिल जाता है। और बहुत सारे जो tally ERP 9 के जो कोर्सेस हैं वो ऑलरेडी हमारे चैनल पर अवेलेबल हैं, उसका प्लेलिस्ट बना हुआ है। आप डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, वहाँ पे प्लेलिस्ट दिया होगा, आप वहाँ से जा कर के टैली का पूरा कोर्स फ्री ऑफ कॉस्ट बड़ी आसानी से सीख सकते हैं, जिसके लिए आपको काफ़ी पैसे खर्च करने पड़ते हैं इस टैली को सीखने के लिए। तो आप उसको फ्री ऑफ कॉस्ट सीख सकते हैं और अपनी इन्फॉर्मेशन को इंक्रीज़ कर सकते हैं। तो ये वीडियो कैसे लगा हमको कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और एक लाइक तो ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आपके लिए यहाँ पे कई ऐसे इंटरेस्टिंग जानकारी आती रहती हैं।
video में। तो
जाने से पहले रिक्वेस्ट करूंगा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में नोटिफिकेशन आइकन को ऑल पर सेट कर दीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे जैसे ही मैं कुछ नया चीज़ आपके लिए लेकर के आऊँगा आप उस वीडियो को सबसे पहले देख पाएंगे और अपने आप को अपडेट रख पाएंगे।
दीजिएगा क्योंकि।
तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में।